चलो आज हम बात करेंगे कि कैसे अपने ऑनलाइन कोर्स को कॉन्टिन्यूसली इम्प्रूव और अपडेट किया जा सकता है। इसके लिए मैं लेकर आई हूँ सात ज़बरदस्त टिप्स जो आपके लिए गेम चेंजर साबित हो सकती हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं ये एक्साइटिंग जर्नी। लॉग बनाओ, स्मार्ट बनो। यार कोर्स अपडेट करना कोई मजाक नहीं, इसलिए पहले तो एक लॉग बनाओ जिसमें हर एक चीज़ का हिसाब हो। क्या अपडेट करना है, कहाँ है वो कंटेंट कोर्स में, ये सब। ट्रस्ट मी, ये बाद में बहुत काम आएगा। अपडेट स्केड्यूल पर टिके रहो। अब जब आपको पता चल गया है कि क्या अपडेट करना है तो एक सॉलिड स्केड्यूल बनाओ। कुछ चीज़ों को हर तीन महीने चेक करो, कुछ को छः महीने पर, बट स्केड्यूल से हटना मत। डेट्स और करंट इवेंट से दूर रहो। कभी-कभी हम एक्साइटमेंट में आके डेट्स या करंट इवेंट्स का जिक्र कर देते हैं, बट ये बाद में आउटडेटेड हो जाता है। सो बेटर होगा ऐसे रेफरेंसेस से बच के चलना। सॉफ्टवेयर और वेब टूल्स पर नज़र रखो। अगर आपने कोर्स में किसी सॉफ्टवेयर या वेब टूल का यूज़ किया है तो उन पर भी रेगुलरली नज़र रखना इम्पॉर्टेंट है। टेक्नोलॉजी तो पता है ना कब बदल जाए। कंटेंट खुद भी रिव्यू करो। एसईओ वाले सेक्शन में जो स्ट्रैटेजी दो महीने पहले बताई थी शायद आज आउटडेटेड हो गई हो, इसलिए अपने कंटेंट को खुद ही बारीकी से देखो और ज़रूरत पड़ने पर अपडेट करो। स्टूडेंट्स की फीडबैक सुनो और इम्प्लीमेंट करो। स्टूडेंट्स से फीडबैक लेना और उन पर अमल करना सुपर इम्पॉर्टेंट है। उनकी बातों को सुनो, समझो और इम्प्रूव करो। साइट का लुक कभी-कभी बदलो। Last but not the least, अपने वेबसाइट का लुक भी कभी-कभी रिफ्रेश करो। डिज़ाइन अपडेट करना भी इम्पॉर्टेंट है ताकि स्टूडेंट्स को लगे कि आप सीरियस हो और कोर्स अप टू डेट है। तो दोस्तों, ये थे कुछ किलर टिप्स जिससे आप अपने ऑनलाइन कोर्स को और भी बेटर बना सकते हैं। और हाँ, अगर आप इस टॉपिक के बारे में और डिटेल में सीखना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट www.skillyogi.org visit करें। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नियमित अपडेट्स पाएँ।